हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप लोग सब अच्छे होंगे। तो आज के इस वीडियो में हम लोग ललित नारायण मिथिला यूनिवर्सिटी 2024 का जो एग्जाम होने वाला है उसके लिए मैथमेटिक्स ऑनर्स का जो पेपर थ्री का इंटीग्रल कैलकुलस जो हमारा बुक है उसमें जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन जो है वह यानी कि आपको हम बताएंगे। तो देखिए ये क्वेश्चन जो है दो हज़ार सत्रह, दो हज़ार उन्नीस, दो हज़ार चौदह, दो हज़ार इक्कीस में आया हुआ है। तो ये भी क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो आप लोग देख लीजिएगा इनको जो है वो कैसे सॉल्व करते हैं। इनसे पहले बहुत सारा वीडियो अपलोड कर दिए हैं, अगर आप नहीं देखे हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे देंगे, वहां जाकर आप लोग देख लीजिएगा। कहता है evaluate integration of zero sorry integration of integration d x बटे one plus x square into under root one minus x square, ये जो है वो सॉल्व करना है, इसको इवेल्युएट करना है। तो चलिए इसको जो है वो सॉल्व करते हैं। तो सबसे पहला काम रहेगा इसमें हम इसको मान लेंगे लेट ये जो है वो I equal to integration of d x बटे ये वन प्लस ये x square into under root ये वन माइनस एक्स स्क्वायर, इसको हम मान लिए। अब देखिए हम क्या करते हैं, तो इसमें हम पुट कर देते हैं। क्या करते हैं तो पुट करते हैं, पुट करते हैं ये x equal to one by t, one by t जो है वो हम पुट करते हैं और फिर जाके इसको डिफ्रेंशिएट करते हैं, differentiation with respect to x. X का वन हो जाएगा, वन बाई टी का माइनस वन बटे टी स्क्वायर हो जाएगा और ये टी का हो जाएगा d t upon d x, ये इतना हो गया। अब हम यानी कि क्या करते हैं, तो यहाँ जो है वो हम क्या करते हैं, तो यहाँ पे जो है वो हम यहाँ पे लिखते हैं। तो यहाँ पे देखिए ये जो है वो टी स्क्वायर और ये d x equal to minus d t हो गया, ठीक है। तो यहाँ से हमें डी एक्स चाहिए, तो देयरफॉर ये डी एक्स इक्वल टू आ जाएगा minus one by t square d t, ये इतना हो गया। अब देखिए इसको जो है हम इसमें पुट करते हैं, तो पुट करते हैं तो ये हमारा हो जाएगा नाउ, ये हमारा हो जाएगा, ये जो भाई साहब हमारा हो जाएगा I equal to ये इंटीग्रेशन ऑफ, ये देखिए ये हमारा क्या है डी एक्स है, तो डी एक्स का स्थान पर ये हमारा हो जाएगा माइनस वन बटे ये टी स्क्वायर डी टी, और ये बटे है तो ये बटे हमारा हो जाएगा वन प्लस एक्स स्क्वायर। तो ये जो है वह एक्स के स्थान पर ये हमारा वन बटे एक्स के स्थान पर वन बटे टी स्क्वायर हो जाएगा और ये अंडर रूट ये वन माइनस ये वन बटे टी स्क्वायर, ये इतना हो जाएगा, ये इतना हो गया। अब देखिए इसको जो है वो हम सिंप्लीफाई करते हैं, तो ये I equal to और तो ये हमारा जो है वह माइनस वन बटे ये टी स्क्वायर, यहाँ पे देखिए यहाँ पे हम क्या करते हैं, और ये हमारा डी टी है तो डी टी दे दीजिए, और यहाँ पे देखिए ये जो है वो हमारा इसका एलसीएम ले लेंगे, तो ये t square plus one बटे ये जो है वह टी स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे जो है यानी कि इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो इसका एलसीएम ले लेंगे तो टी स्क्वायर और ये बाहर हो जाएगा तो ये हमारा टी हो जाएगा और ये अंडर रूट हमारा हो जाएगा टी स्क्वायर माइनस वन, ये इतना हो गया। अब देखिए बउआ, ये टी स्क्वायर और ये टी स्क्वायर, इसका और इसका हैप्पी बर्थडे हो जाएगा, यानी कि कैंसिल हो जाएगा, तो ये कैंसिल हो जाएगा तो ये हमारा बच जाएगा यहाँ पे I equal to ये जो है वह ये टी ऊपर चल जाएगा तो माइनस टी डी टी बटे ये वन प्लस ये टी स्क्वायर और ये रूट में हमारा हो जाएगा टी स्क्वायर माइनस वन, ये इतना हो गया, ये इतना हो गया। तो अब देखिए अगेन पुट करते हैं, ये टी स्क्वायर माइनस वन को हम जो है वह जेड स्क्वायर पुट करते हैं, तो यहाँ पे हम लिख देंगे again, again put t square minus one equal to z square. यहाँ से टी स्क्वायर का वैल्यू हम निकाल लेंगे तो जेड स्क्वायर प्लस वन। अब इसको जो है वह डिफ्रेंशिएट करेंगे विथ रिस्पेक्ट टू टी, क्योंकि यहाँ पे डी टी है तो इसको टी के रिस्पेक्ट में जो है वह हम डिफ्रेंशिएशन करेंगे। तो यहाँ पे हम लिख देंगे differentiation with respect to t, t के रिस्पेक्ट में करेंगे तो टू टी यानी टी स्क्वायर का टी हो जाएगा और ये वन का जीरो और ये टू जेड स्क्वायर का कितना हो जाएगा तो टू जेड और ये जेड का हो जाएगा डी जेड बट्टे डी टी हो जाएगा। ये टू से टू कैंसिल, टू से टू कैंसिल हो जाएगा। तो यहाँ से जो है वह देयर फोर आएगा, क्या आएगा तो देयर फोर ये टी, ये जो है वह t d t equal to z d z, ये इतना हो गया। अब हम क्वेश्चन चलते हैं, तो क्वेश्चन में हमारा I equal to देखिए ये टी डी टी का स्थान पर हमारा जेड, ये जो है वह माइनस जेड डी जेड हो जाएगा और ये बटे देखिए ये जो है वो टी स्क्वायर का स्थान पे जेड स्क्वायर प्लस वन, ये वन प्लस ये जेड स्क्वायर प्लस ये वन ब्रैकेट बंद कर दीजिएगा और रूट में जो है वह ये देखिए टी स्क्वायर है, तो टी स्क्वायर का स्थान पर जो है वह यानी कि टी स्क्वायर माइनस वन के स्थान पे जेड स्क्वायर है तो जेड स्क्वायर डायरेक्ट हम रख, रख देंगे। तो ये हमारा I equal to बनेगा, क्या बनेगा तो यहाँ से तो माइनस जेड डी जेड बटे ये जो है वह जेड स्क्वायर प्लस टू और ये इंटू जेड हो जाएगा। तो देखिए यहाँ जो है वह ये और ये जेड कैंसिल हो जाएगा, ये और ये जेड जो है वह कैंसिल हो जाएगा, तो कैंसिल हो जाएगा। तो यहाँ पर जो है वह क्या बचा हुआ है तो ये I equal to minus बाहर हो जाएगा डी जेड बटे ये जेड स्क्वायर प्लस ये रूट टू का होल स्क्वायर, ये इतना हो गया, ये इतना हो गया। अब देखिए सिंस हम लोग जानते हैं, एक फॉर्मूला जानते हैं, क्या हम जानते हैं, तो यहाँ पे लिख दीजिए we know that, we know that हम फॉर्मूला जानते हैं, ये फॉर्मूला जानते हैं कि डी एक्स बट्टे ये x square plus a square रहता है तो उसका इंटीग्रेशन होता है वन बट्टे ए।
टेन इनवर्स एक्स बटा ए होता है। तो यहाँ पे इसका इंटीग्रेशन करेंगे तो ये हमारा I equal to हो जाएगा वन बटे रूट टू, ये माइनस बाहर है तो माइनस बाहर कर दीजिए, और ये टेन इनवर्स ये जो है वह जेड बटे ये रूट टू हो जाएगा। ये इतना हो गया। अब देखिए बारी बारी से पहले हम जेड का वैल्यू रखेंगे तो ये I equal to और ये प्लस सी दे दीजिए, तो माइनस वन बटे रूट टू ये हो गया, और ये टेन इनवर्स जेड, देखिए जेड इक्वल टू जो है वो हम Z square equal to put किए थे, तो यहाँ से हम जेड का वैल्यू निकालेंगे तो ये under root T square minus one आ जाएगा, तो ये हम रखेंगे तो यहाँ पे जो है वह ये अंडर रूट ये जो है वो हमारा क्या आएगा, तो ये जो है वो हम पुट किए थे तो ये हमारा हो जाएगा टी स्क्वायर माइनस वन बटे रूट टू प्लस सी। अब जो है वो हम टी स्क्वायर का स्थान पे पुट करेंगे, यानी कि जो है वो अब हम जो है वो जेड के पुट कर दिए। अब हम जो है वह टी इक्वल टू जो है वो यहाँ से देखिए, यहाँ से जो है वो हम क्या करेंगे, यानी कि यहाँ जो है वो हम जब टी का वैल्यू निकालेंगे तो ये वन बटे एक्स आएगा, क्या आएगा तो वन बटे एक्स आएगा। तो ये हम यानी कि टी का स्थान पर ये वन बटे एक्स अब हम रखेंगे, क्योंकि एक्स के रूप में था तो एक्स के रूप में हम इनको ला के छोड़ेंगे। तो ये I equal to ये माइनस वन बटे रूट टू टेन इनवर्स ये हमारा हो जाएगा अंडर रूट वन बटे एक्स था, तो ये वन बटे ये एक्स स्क्वायर माइनस वन बटे ये रूट टू और प्लस सी हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पे ये जो है वो भाई साहब हमारा बचेगा ये I equal to minus one बटे रूट टू और ये हमारा टेन इनवर्स एलसीएम ले लेंगे तो यहाँ पर हमारा हो जाएगा ये एक्स स्क्वायर ये वन माइनस एक्स स्क्वायर बटे ये root two plus C. Finally जो है वो हमारा I equal to आएगा माइनस वन बटे रूट टू टेन इनवर्स ये एक्स है, एक्स नीचे आ जाएगा तो ये हमारा हो जाएगा under root one minus x square बटे ये root two x plus C. ये जो है वो हमारा फाइनल इसका जो है वह क्या होगा तो आंसर हो जाएगा, ये जो है वो हमारा आंसर हो जाएगा। तो I hope कि आप लोग ये क्वेश्चन जो है बहुत ही अच्छा तरीका से समझ गए होंगे। तो चलिए अब हम नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। अगर यह वीडियो आप लोग का अच्छा लगा होगा तो लाइक कमेंट और अपने दोस्तों के बीच शेयर कीजिएगा। अगर आप चैनल पर नए हुए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए अब हम नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। जय हिंद।